हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले देखेंगे स्विट्ज़रलैंड को। चलिए हम लोग चलते हैं स्विट्ज़रलैंड, जो कि यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, जैसा कि आप मैप में देख सकते हो स्क्रीन पर। ये स्विट्ज़रलैंड है, स्विट्ज़रलैंड का यूरोप, यूरोप का स्विट्ज़रलैंड, जिसकी राजधानी बर्न है। और मैं यहाँ की एक कंपनी के बारे में बता बात करनी चाहूँगी, Swiss firm I Q Air. I Q Air is the company of air quality technology company. ये वायु गुणवत्ता प्रौद्योगिकी कंपनी है, जिसकी स्थापना 1963 में मैनफ्रेड और क्लॉन हेम्स ने किया था। ये एक ऐसी कंपनी है जो वायु प्रदूषकों से सुरक्षा, that means protection against airborne pollutants, ये जितना भी वायु प्रदूषण को फैलाने वाली चीज़ें हैं उससे सुरक्षा प्रदान करती है। Second, developing air quality monitoring, वायु गुणवत्ता निगरानी, मतलब जो भी एयर की क्वालिटी कैसी है उस पर सुपरविजन करती है, उसके ध्यान रखती है, उसका मॉनिटरिंग करती है और ये बताती है कि एयर का क्वालिटी क्या है। थर्ड है वायु सफाई उत्पादों को विकसित करना, एयर क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। कौन-कौन से एयर क्लीनिंग प्रोडक्ट्स हैं, वायु को सफाई करने वाले प्रोडक्ट्स हैं, उनको डेवलप करती है, उसमें विशेषज्ञता रखती है ये कंपनी, ताकि ये जो पॉल्यूशन है वो कम फैले। तो इसकी हालिया रिपोर्ट के अनुसार अभी पता चला है कि भारत का जो दिल्ली है वो सबसे ज़्यादा रैंक 1 पर, पहले पायदान पर है, सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में से एक है। दूसरे स्थान पर पाकिस्तान का लाहौर है, तीसरे स्थान पर चाइना का बीजिंग है, चौथे स्थान पर बांग्लादेश का ढाका है, पांचवें स्थान पर वुहान का चीन है, छठे स्थान पर भारत का मुंबई है, सातवें स्थान पर नेपाल का काठमांडू है, आठवें स्थान पर इराक का बागदाद है, नौवें स्थान पर यूएई that means संयुक्त अरब अमीरात, वहाँ का दुबई है, और दसवें पायदान पर पाकिस्तान का कराची है। तो इसकी हालिया रिपोर्ट सच में डराने वाली है और यदि हम अभी से ही अवेयर ना हो तो शायद ये भारत की ही केवल समस्या नहीं है। हालांकि भारत पहले पायदान पर है, लेकिन ये भारत की समस्या ही नहीं है। वायु प्रदूषण एक ऐसी समस्या है जो पूरे विश्व की समस्या है और अभी इस पर यदि ध्यान ना दिया जाए तो ये बहुत बड़ी समस्या बनकर उभरेगी। खासकर दीपावली जैसे त्योहारों पर हमें थोड़े सादगी से इसे मनाने की ज़रूरत है, पटाखों का प्रयोग कम करने की ज़रूरत है, ताकि इन इतनी बड़ी समस्या को रोका तो नहीं जा सकता है, लेकिन उससे आ, कुछ कंट्रोल तो ज़रूर किया जा सकता है। तो आ, ये जो रिपोर्ट है, ये जो संस्था है, वो हमें इन सभी चीज़ों से अवगत कराती है। तो मुझको लगता है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा और हमको लग, मुझे लगता है कि सभी लोग इस वीडियो से अवेयर होंगे और इसकी ओर ध्यान देंगे। Thank you.